इस वीडियो टुटोरियल में हम कैंडला रीटेल सॉफ्टवेर में शॉप पर सेट हुए प्रॉडट के इन्वेंटरी लेवल्स की बुन्याद पर स्टॉक को ट्रांसफर करने के तरीके को समझेंगे इन्वेंटरी लेवल्स की बुन्याद पर STR बनाने के लिए हमें सबसे पहले शॉप पर प्रॉडट्स के इन्वेंटरी लेवल्स को सेट करना होता है इसके लिए हम Head Office System में Inventory Management में Inventory Levels की स्क्रीन को ओपन करेंगे जिन Products को हमने Warehouse से Shops पर Dispatch करना है उनको एक-एक करके Select करके हम पहले उनके उन मतलूबा Shops पर Inventory Levels को Set करते हैं जैसे मिसाल के तौर पर हम Product Code के सेक्शन से Product Select करते हैं और फिर Shop Info के सेक्शन में तमाम Shops को Select करके या फिर अलहदा-अलहदा Shops Select करके इस Product का Minimum, Optical, Maximum और Reorder Point Quantity सेट करते हैं और फिर Save के बटन से Save कर लेते हैं इसी तरह, Products के उनकी respective Shops पर Inventory Levels सेट करने के बाद, उन्हें Generate Report के बटन पर क्लिक करके देखा भी जा सकता है Warehouse और Shops पर Products के Inventory Levels को सेट करने के बाद, Built STR में STR by Inventory Levels की स्क्रीन को Open करें Line Item के Section से मतलूबा Line Item सेलेट करके, Codes के Section से मतलूबा Products को सेलेट करें Source Shop के Section से Warehouse सेलेट करें और फिर Destination Shops के Section से Destination Shops को सेलेट करें अब Set Inventory Levels के बटन पर क्लिक करें और Inventory Levels Selection वाली स्क्रीन पर Move कर जाएं यहाँ पर आप Product के Stock Transfer के लिए Inventory Level सेट करते हैं अगर Stock Transfer में Multiple Products हैं तो आप उनका अलहदा अलहदा Inventory Level भी सेट कर सकते हैं यहाँ पिर नीचे से Set Inventory Level के बटन पर क्लिक करके Stock Transfer में मौझूद तमाम Products के लिए Inventory Level Template सेट करके Save कर सकते हैं Set Inventory Level by Shop के बटन से Transfer होने वाले Products का Multiple Shops के Case में अलहदा अलहदा Shop-Wise Inventory Level भी सेट किया जा सकता है Settings के बाद Move to Step 2 के बटन पर क्लिक करें STR View Before Generation की स्क्रीन पर आपको वो तमाम Products जिनका Stock आपने Warehouse से Shop पर Transfer करना है वो Grid में मौझूद नजर आएंगी Source Quantity के कॉलम में आपको Warehouse पर मौझूद Stock Position Before Dispatch नजर आएगी POS Previous Balance के कॉलम में आपको इन Products का मतलूबा Shop पर Stock Transfer से पहले का Stock नजर आएगा Total Ordered Quantity में आपको Minimum Inventory Level की Setting के मताबिक Ordered Quantity नजर आ रही होगी अब Generate STR के बटन पर क्लिक करें और STR को Save करके Warehouse सिस्टम से मुतलेका Shops पर Dispatch कर दे इस वीडियो टुटोरियल में हमने Candler Retail Software में Shop पर सेट हुए प्रोड़क के Inventory Levels की बन्याद पर Stock को Transfer करने की तरीके को समझा Candler Retail Management Software की वीडियो टुटोरियल देखने का शुक्रिया